हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MCQ Questions Hub पर। आज हम आपके लिए इस वीडियो में जो टॉपिक लेकर आए हैं वो है आपका ईंधन यानी कि fuel. ये केमिस्ट्री का टॉपिक है। आज हम इस वीडियो में 50 MCQ क्वेश्चंस कवर करेंगे जो हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है। इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए वीडियो पहले ही अपलोड की जा चुकी है। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला सवाल। आपका पहला सवाल है, किसी पदार्थ की सबसे छोटी मात्रा जो स्वयं रासायनिक रूप से पहचानने योग्य रूप में मौजूद हो, हो सकती है, कहलाती है। इसका सही जवाब है सी, तत्व। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, ईंधन के प्रमुख घटक हैं। इसका सही जवाब है बी, कार्बन और हाइड्रोजन। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, बॉयलर में प्रयुक्त प्रयुक्त ईंधन है। इसका सही जवाब है ए, गैर कुकिंग बिटुमिनस कोयला। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस ईंधन का कैलोरी मान सबसे अधिक है? और इसका सही जवाब है सी, बिटुमिनस कोयला। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसका अणु द्रव्यमान न्यूनतम है? और इसका सही जवाब है सी, हाइड्रोजन। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस गैस का कैलोरी मान सबसे अधिक है? इसका सही जवाब है ए, कोयला गैस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। लौह अयस्क से पिग आयरन निकालने के लिए ब्लास्ट फर्नास में ज्यादातर किस ईंधन का उपयोग किया जाता है? इसका सही जवाब है बी, हार्ड कोक। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला है, थर्मल पावर प्लांट की चिमनी से निकलने वाली सफेद ईंधन गैस भाप के समान यह दर्शाती है कि बॉयलर भट्टी में प्रयुक्त ईंधन है। इसका सही जवाब है बी, कोक ओवन गैस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कोयले को धोने से उसकी कमी हो जाती है।
इसका सही जवाब है सी, खनिज पदार्थ सामग्री। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है, ठोस और तरल ईंधन के डैश कैलोरी मान को खोजने के लिए एक बम कैलोरीमीटर का उपयोग किया जाता है। इसका सही जवाब है ए, उच्चतर। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किस खनिज को दफन सनशाइन के नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब है बी, कोयला। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, जब गैस तेजी से जलती है और गर्मी और प्रकाश उत्पन्न करती है तो दहन के प्रकार को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है बी, तेज दहन। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बायोमास ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? इसका सही जवाब है बी, परमाणु ऊर्जा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ईंधन के अधूरे दहन से जहरीली डैश गैस बनती है। इसका सही जवाब है बी, कार्बन मोनोऑक्साइड। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, रॉकेट में ईंधन के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब है डी, हाइड्रोजन। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। क्या लकड़ी का कोयला घर में जलाकर बनाया जा सकता है? इसका सही जवाब है बी, हवा के अभाव में लकड़ी से। बिल्कुल। चलिए अगला सवाल देखते हैं। खाना पकाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली बायोगैस निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? इसका सही जवाब है बी, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए अगला सवाल देखते हैं। थोड़ा वाष्पशील पदार्थ युक्त कठोर कोयले को क्या कहा जाता है? और इसका सही जवाब है बी, एंथ्रासाइट। चलिए अगला सवाल देखते हैं। डैश प्राकृतिक गैस का प्रमुख घटक है। इसका सही जवाब है ए, मीथेन। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है, एलपीजी किसका मिश्रण है?
और इसका सही जवाब है बी ब्यूटेन और प्रोपेन। चलिए अगला सवाल, निम्न में से कौन संयोजन अभिक्रिया का प्रकार नहीं है? इसका सही जवाब है सी बिना बुझे चूने को गर्म करना। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चूना पत्थर किस उद्योग द्वारा उपयोग किया जाने वाला कच्चा माल है? इसका सही जवाब है ए सीमेंट। चलिए अगला सवाल देखते हैं। डैश सीमेंट जमने की दर कम कर देता है। इसका सही जवाब है बी जिप्सम। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। सीमेंट का रासायनिक संगठन है। इसका सही जवाब है ए चूना पत्थर, मिट्टी और जिप्सम। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किस जीवाश्म ईंधन का मुख्य घटक ब्यूटेन है? और इसका सही जवाब है सी एलपीजी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन थर्मल पावर प्लांट में उपयोग नहीं किया जाता है? इसका सही जवाब है बी यूरेनियम। चलिए अगला सवाल देखते हैं। हवा में फैलकर एलपीजी रिसाव का आसानी से पता लगाया जा सकता है। और इसका सही जवाब है बी एथिल मारकैप्टन। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कारों में पेट्रोल के साथ ईंधन के रूप में डैश का उपयोग किया जाता है। इसका सही जवाब है डी कोई भी नहीं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। वोबे इंडेक्स किसकी विशेषता है? और इसका सही जवाब है सी गैसीय ईंधन। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है, अंतरिक्ष यान में ईंधन को जमने से रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? इसका सही जवाब है डी ग्लाइकोल। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से किसका उपयोग शराब, दवाइयां और विमान में ईंधन के रूप में किया जाता है?
इसका सही जवाब है बी, एथाइल अल्कोहल। चलिए अगला सवाल देखते हैं। रेड डॉट कोक पर जल वाष्प का प्रवाह कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैसों के संयोजन को कहा जाता है। इसका सही जवाब है डी, पानी गैस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। सामान्य ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन के तरल मिश्रण को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है सी, तरल पेट्रोलियम गैस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ईंधन में विस्फोटक विरोधी गुणों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसका सही जवाब है ए, ऑक्टाइन संख्या। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किस प्रकार के कोयले में कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है? इसका सही जवाब है ए, एंथ्रासाइट। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में वाष्पशील ईंधन है। इसका सही जवाब है डी, ऊपर के सभी, यानी कि पेट्रोल, शराब और बेंजोल। चलिए अगला सवाल। वे पदार्थ जो जलकर ऊष्मा प्रदान करते हैं कहलाते हैं। इसका सही जवाब है बी, ईंधन। चलिए अगला सवाल। हवा या ऑक्सीजन में एक एक ग्राम ईंधन के पूर्ण दहन के परिणाम स्वरूप प्राप्त होने वाली ऊष्मा की मात्रा। इसका सही जवाब है ए, कैलोरी मान। चलिए अगला सवाल देखते हैं। वह न्यूनतम तापमान जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है। इसका सही जवाब है डी, इग्निशन तापमान। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन तत्व नहीं है? और इसका सही जवाब है डी, हीलियम। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन सबसे स्वच्छ ईंधन है? इसका सही जवाब है सी, प्राकृतिक गैस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भाप शक्ति संयंत्रों में किस ईंधन का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है?
इसका सही जवाब है सी, कोयला। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कोयले के बनने की परिघटना क्या है? और इसका सही जवाब है सी, कायांतरण। चलिए अगला सवाल देखते हैं। प्रति किलोग्राम ईंधन से उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है बी, कैलोरी मान। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। जब कोयले को पहले सुखाया जाता है और फिर चूर्णित करके महीन पाउडर बनाया जाता है तो परिणामी ईंधन कहलाता है। और इसका सही जवाब है डी, कोई भी नहीं। चलिए अगला सवाल देखते हैं। 500 डिग्री सेल्सियस से 700 डिग्री सेल्सियस पर कोयले का कार्बोनाइजेशन करने पर डैश प्राप्त होता है। इसका सही जवाब है ए, शीतल कोक। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कोयले का कार्बोनाइजेशन करने पर हार्ड कोक प्राप्त होता है। इसका सही जवाब है सी, 900 से 1100 डिग्री सेल्सियस। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भाप कोयला है। इसका सही जवाब है ए, गैर कोकिंग बिटुमिनस कोयला। चलिए अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। प्राकृतिक पेट्रोलियम को किसमें अलग किया जा सकता है? इसका सही जवाब है सी, ग्रीस। चलिए आज का आखिरी सवाल देखते हैं दोस्तों। हल्के डिस्टिलेट की उपज बढ़ाने के लिए कच्चे तेल को बहुत अधिक दबाव में उच्च तापमान पर गर्म करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब है ए, क्रैकिंग। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्री PDF ई बुक्स पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही साथ आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे भी जुड़ सकते हैं, जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। बाकी PDF ई बुक्स के लिए आप हमारी वेबसाइट चेक कर सकते हैं, जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया गया है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपनी तैयारी करते रहिए। Wish you all the best. Thank you.